तो मैंने सोचा कि आज दोपर के लंच में ही मसाला डोसा बनाती हूँ क्योंकि हमल को वैसे भी मसाला डोसा बहुत ज़्यादा पसंद है हेलो नमस्ते गुड मॉर्णिंग जेशी कृष्णा वेलकम बैक टू रिदी खोरावास व्लॉग बहुत अची मॉर्णिंग के साथ आज के दिन की सुरुवात करती हूँ और आज ना कल रात को लेट से सोई हूँ फिर भी जली-जली से जगना परा क्योंकि फूजा करने में लेट हो जाता है तो फिर मुझे अच्छा नहीं लगता कल रात को पार्टी गर की इतना ज्यादा मजा आया फेमेलिक के साथ में सोहेमल अभी तक सो रहे है दो बज़े तो हम लोग आए और मैं चार बज़े सोई और फिर आठ बज़े जट आई सो आज ना दोपर को कमप्लीट निंग लूँगी इसलिए जल्दी सभी खाना बनाऊंगी काम करूंगी वैसे तो बेडरूम की क्लिनी ही बाखी है मैं पुझा के साथ साथ में थोड़ा थोड़ा काम भी करती जाती हूँ सो पता है ने चलता है क्योंकि मुझे ना पूरे घर में पुझा करती हूँ टायम लगता है एक घंटा चला जाता है अब इमें मेरा गीता जीव अगिरा चो कुछ पी में डेईली पढ़ती हूँ वो बाकी है सो अभी वो पढ़ने बैठूंगी आराम से क्योंकि अभी सिर् करती हूँ तुलसी मा की पुझा करती हूँ गर की चोखट की पुझा करनी होती है और प्लांस को पानी पी साथ-साथ में वो सब कुछ काम चलता रहता है इसलिए पूझा में थोरा मुझे लेठ होजाता है चलिया तो अभी में बैठूंगी सीधा मेरी जो गीता जी में बड़े celebration करने गए थे तो फटा फट से ready होके गए थे उसके आने के बाद भी मैंने कुछ काम नहीं किया था क्योंकि लेट से ही आये थे इसलिए अभी bedroom का हाल तो देखने जैसा ही नहीं है यहां से लेके यहां तक पूरी cleaning करनी है और अभी बच गए है सारे 11 फटा फट से पहले bedroom की cleaning करोंगी फिर जाओंगी kitchen में खाना बनाने और हैमल कप के जग के फ्रेस होके market भी चले गए हैमल का अच्छा रहता है फटा फट से फ्रेस होते हैं और अपना काम फिनिश करने चले जाते हैं सिफ चाई पीके क्योंकि हमल को भी सुभा सुभा breakfast नहीं अच्छा लगता है अब गरम गरम सा दोपर को lunch बनाओंगी कुछ देखते हैं क्या बनाओ lunch में अभी तक सोचा नहीं है और साथ साथ में vlog भी start है चले तो काम start कर देती हूँ क्योंकि मुझे ना पूझा में लेट हो जाता है तो फिर काम में भी लेट होता है और रात्तों में जगी भी लेट से ही थी आठ बजे जगी आठ नहीं सारा आठ बजे जगी थी बैर्रूम की क्लिनिंग हो गई है और यहाँ पर सारा काम मेरा फिनिश हो गया है अब चाहा रही हूँ में नीचे किचन में खाना बनाने के लिए बढ़ क्या है कि आज खाने में खाना नहीं बनाना है क्योंकि इस खाने में खाने का मतलब यह है कि आज डाल रोटी सबजी वो सब कुछ नहीं बनाना है क्योंकि दो दिन पहले ना मैं गई थी मार्केट तब में लेका आई थी वो जो बैटर होता है ना मसाला डोसा बनाने का क्या है कि हमल एक वीक तक अभी अपने इवेंट पे बिजी रहने वाले है तो साम को हमल फिर डिनर नहीं करेंगे तो मैंने सोचा कि आज दोपर के लंच में ही मसाला डोसा बनाती हूं क्योंकि हमल को वैसे भी मसाला डोसा बहुत ज़्यादा पसंद है अभी बजा आगा ना बिडू आज कुछ अलग डिफरेंट स्टाइल मसाला डोसा वैसे मसाला डोसा बनेंगे जीनी नहीं बनाने वाली हूं उसके साथ वह दाल चटनी सब कुछ साथ में बनाने वाली हूं तो एक चात का हैवी लंच भी हो जाएगा सो आज घर पे बनेंगे साथ इंडियन स्टाइल मसाला डोसा वह भी दोपर के लंच में हमल देखेंगे ना तो बोलेंगे की ही क्या क्योंकि हमल को वेसे वेसा सब कुछ पसंद है सो चले पटा पटसद कीचन में जाती हूं और खाने की प्रिपरियर स्टार्ट कर देती हूं सो अभी अभी ना जस्ट में घर पे आया हूं थोड़ी देर हूई है और मीचे मेनना नीचे कीचन में देखा दिछला अभी इस समय दोपर के ताइम मसाला दोशा बना रहे है या कुछ ना कुछ तो घड़ बड़ जुरूर है तो अभी में उससे जा कर भूछता हूं कि इस समय क्यों चले जाते हैं और देखते हैं अभी बना लेकर जा रिच अब ऑब ऐक क्या बना रही हो अभी अभी देखा तो सही मसाला डोशा व क्या किसले नव बादिन वताम वित अहुआ है वि बोलिय क्या वोलिजी ओवि दी क्या से कमम मसाला चार्ज ठाď करना है है यजहींदे करें बादधे क्या चाहिसिस्हिएख क्या मैं वित तो प्रफो छॉछल खाना बनके एकदम से रेडी हो गया है मस्ताला ढोसा यहां पर यमी यमी सा चीज के बिनाता है यहां पर मस्ताला ढोसा यहां पर है सामभार और साथ में बनाई है दार्या की चट्नी जो कि भुने हुए दार्या होते हैं तो अब पर चेक, ये अवी खाना खा लेते हैं क्योंकि है मोरको लेट हो रहा है, उसे जल्दे-जल्डे से जाना है इवेण्ट के काम के लिए सो अभी इमनिंग हो गई है और साम के टाइम के मातारानी की पूचा भी हो गई है और साथ साथ में में देख रही थी यानि की घर पे स्टार्ट होता है बचन वरना कोपी डैट आज जाएगा फिल और आप लगों को मातारानी के दर्शन भी करवा देती हूँ सो साम के टाइम के पूचा मेरी हो गई है और आशापुरामा के दर्शन भी कर लीजिए मातारानी सब की मनुकामना पूरी करे और सब की जिन्गी में धेर सारी खुश्या आए चलिए अभी सब कुछ काम हो गया है और हैमल अपने इवेंट में से नहीं आए है वो थोड़ा का होते है तो अपने काम में होते है सो अभी मुझे ना थोड़ा बहुत काम है सो वो फिनिश करती हूँ उसके बाद रात का गरम गरम से दिनर बनाऊंगी सिल्फ मेरे लिए क्योंकि हैमल तो है नहीं अब डेली तीन-चार दिन तो कंटीनियू है ही नहीं सामको घर पे वीडियो को लाइक शेरें सब्सक्राइब कर दीजिए नोटिफिकेशन बेल कौन कर दीजिए इंस्टा पे फॉलो का लिजिए सो चलिए मिलती हूँ कल तब तक के लिए सबको गुद नाइट टेक केर बाई बाई